दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों डेली के भांति आज एक और वीडियो लेकर मैं आप लोग के लिए हाजिर हो गया हूं और आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को डायरेक्ट साइट से दिखाने वाला हूं कि हम लोग जब अपने घर में या फिर अपार्टमेंट में सीढ़ी बनाते हैं तो जो सीढ़ी का पहला स्टेप होता है उसे दो इंची का ही क्यों रखा जाता है, इसके बारे में मैं आप लोग को पूरा जानकारी देना चाहता हूँ। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि घर बनाया जा रहा है, इसके साथ साथ इस घर में सीढ़ी का निर्माण भी किया जा रहा है। सबसे पहले जानते हैं कि आखिर किस तरीका से सीढ़ी को बनाया जा रहा है, फिर हम लोग स्टेप के बारे में भी जान लेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि आखिर किस साइज में इस सीढ़ी को बनाया जा रहा है। तो इस सीढ़ी का जो अंदर अंदर चौड़ाई रखा गया है वो सात फीट रखा गया है और जो लंबाई रखा गया है वो पंद्रह फीट रखा गया है। मतलब पंद्रह फीट बाई सात फीट में इस सीढ़ी को बनाया जा रहा है। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि ये इस सीढ़ी का पहला फ्लाइट पार्ट है, फिर हमारा landing आता है, उसके बाद में सेकंड फ्लाइट होते हुए आप घर के जो छत है वहाँ पे चले जाते हो। पहला फ्लाइट पार्ट का यहाँ पे कास्टिंग देख रहे हो कि किया जा चुका है और यहाँ पे दूसरा फ्लाइट पार्ट के लिए यहाँ पे रेनफोर्समेंट लगाया गया, स्टील लगाया गया। वहाँ पे मैं चल के स्टील के बारे में भी आप लोग को जानकारी दे दूंगा। पहले जानते हैं कि कितना स्टेप के साथ इस घर का जो सीढ़ी है उसे बनाया जा रहा है। तो पहला फ्लाइट पार्ट में आप गिनोगे तो आपको सोलह स्टेप यहाँ पे देखने को मिल जाता है। tread और rider के बारे में शायद आपको पता होगा कि जहाँ पे हम लोग पाँव रख के सीढ़ी पे चढ़ते हैं, जैसे ये वाला पार्ट है इसे हम लोग tread बोलते हैं और ये जो हमारा पार्ट है जितना ऊंचाई को हम लोग एक बार में लेते हैं उसे हम लोग बोलते हैं rider. तो छह इंच के आसपास में यहाँ पे rider रखा गया है और नौ से दस इंच के आसपास में यहाँ में tread को रखा गया है। यही साइज का ज़्यादातर घर में आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इसका ऊंचाई ज़्यादा ले लेते हो तो फिर बुजुर्ग या फिर बच्चे को चलने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है। दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जो पहला स्टेप हमारा होने वाला है, उससे पहले एक बात और बताना चाहता हूँ कि देखिए जो सात फीट का हमने आपको चौड़ाई बताया, बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि तीन फीट का हमारा ये पहला फ्लाइट पार्ट आता है, दूसरा फ्लाइट पार्ट भी लगभग तीन फीट का हम लोग बनाते हैं, तो फिर आप सात फीट कैसे बोल रहे हो। देखिए जो एक फीट का यहाँ पे जगह है उसे दोनों फ्लाइट पार्ट के बीच में छोड़ा गया। देखिए पहला फ्लाइट पार्ट है, दूसरा फ्लाइट पार्ट है, इसके बीच में एक फीट का जगह यहाँ पे छोड़ा गया है। थोड़ा नजदीक ले जाकर ले जाकर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, देख सकते हो कुछ एक फीट का यहाँ पे जगह छोड़ा गया है। इस जगह को इसलिए छोड़ा गया है ताकि आपको रेलिंग लगाने में काफी सहूलियत हो। इस तरीके से जब आप पाइप वाला रेलिंग लगाते हो तो देखे होंगे कि बिल्कुल सटा हुआ रहेगा, फिर यहाँ पे राउंड है वो नहीं बन पाता है। आप बहुत सारे घर में देखा भी होगा। तो एक फीट का आप जगह छोड़ देते हो तो फिर इस तरीके से पाइप लगाते हुए ऐसा राउंड करते हुए ऊपर की तरफ वो चला जाता है। तो ऐसा में जो आप इसमें रेलिंग रेलिंग लगाते हो वो काफ़ी अच्छा लगता है और उसके साथ साथ कुछ आपको जगह भी यहाँ पे मिल जाता है। उसके साथ साथ देखिए सीढ़ी बनाने के दौरान इस तरीके से आपको सीढ़ी में आप चाहो तो लकड़ी या फिर ग्लास के सहारे इस तरीके से हॉल ज़रूर छुड़वा देना ढलाई के समय, ताकि आपको रेलिंग लगाने में भी काफ़ी सहूलियत हो। आप देख सकते हो यहाँ पे ग्लास का प्रयोग किया गया, बालू भर के इसमें आप डाल सकते हो और बाद में ग्लास को निकालोगे तो इस तरीके से आपका होल मिल जाएगा। बाद में जो लेबर खर्चा होता है जो उसको निकालने में वो नहीं हो पाता है, आपका वो बच जाता है, तोड़ने फाड़ने से आप बच जाओगे, रेलिंग लगाने में काफ़ी सहूलियत होगा। उसके साथ साथ मैं बता दूं कि जो अब बात करने वाले हैं कि आखिर जो पहला हमारा स्टेप है यहाँ पे दो इंच का ही क्यों दिया गया है और क्यों देते हैं। देखो यहाँ पे भी आप देख सकते हो इसका हाइट जो हमारा राइजर है पहला स्टेप का वो दो इंच का है और उसके साथ साथ जो दूसरा स्टेप देख रहे हो, तीसरा देख रहे हो, ऐसे आपको इसका जो हाइट है वो छः इंची का है, लेकिन पहला स्टेप को यहाँ पे दो इंची का ही रखा गया है। तो आखिर क्यों रखा जाता है, इसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखिए इसका रिलेशन फर्श से है। जब हम लोग घर का फर्श बनाते हैं तो पहले ही हम लोग सोच लेते हैं। और एक चीज़ और मैं बता दूं कि देखिए पहला जो हमारा स्टेप होगा वो दो से तीन इंची का होगा जैसे हम लोग फर्श बनाने वाले हैं। और सब सबसे लास्ट वाला जो हमारा स्टेप होगा जो सेकंड फ्लाइट पार्ट में आएगा, मतलब लास्ट जो हमारा सीढ़ी होगा वो चार इंची के आसपास में होगा। देखिए दोनों ऊपर वाला सीढ़ी और नीचे वाला सीढ़ी, मतलब मतलब पहला स्टेप और लास्ट वाला स्टेप का संबंध देखिए कहाँ से, पहला वाला जो हमारा सीढ़ी बनेगा उसका संबंध घर का फर्श से है, जो लास्ट वाला हमारा सीढ़ी बनेगा उसका संबंध घर का छत से है। देखिए जब हम लोग फर्श बनाते हैं घर में तो अगर हम लोग यहाँ पे छः इंच का स्टेप ले लेते हैं, आप देख सकते हो कुछ इस तरीका से, तो फिर आपको नीचे में फर्श बनाओगे, आप इसका कास्टिंग करोगे, उसके साथ साथ इसके ऊपर में आप टाइल्स या फिर मार्बल लगाओगे तो जो हमारा फर्श है वो ऊपर की तरफ उठता है। तो ऐसा में अगर आप पहला स्टेप को दो इंच के आसपास में रखते हो तो जो हमारा फर्श है आप देख सकते हो, जैसे कि मान लो कास्टिंग के बाद ये देख सकते हो यहाँ पे ब्रिक वर्क किया गया है। इसके बाद जो हमारा स्लैब है, ये स्लैब आप देख रहे हो सेप्टिक टैंक का है, मतलब ये जो कास्टिंग के बाद इस लेवल तक हमारा है वो इस घर का जो फ्लोर है वो आने वाला है। उसके बाद फिर इसके ऊपर में टाइल्स या फिर मार्बल लगाया जाएगा। तो आप देख रहे हो कि उसमें भी आपको एक से दो इंची के आसपास में इसका मोटाई है वो बढ़ने वाला है। तो जब इसके ऊपर टाइल्स या मार्बल या फिर ग्रेनाइट लगाते हो तो इसका हाइट बढ़ते हुए दो इंची और ऊपर आ जाता है। उसके बाद फिर ये आपको फर्श मिल जाएगा। ये जो हमारा पहला स्टेप होगा वो फर्श में ही चला जाएगा। तो इस तरीके से आपको बिल्कुल जो हमारा सरफेस मिलेगा तो वहाँ पे पता नहीं चल पाएगा कि यहाँ पे स्टेप दिया गया है। या फिर एक और आप काम कर सकते हो कि पहला जो स्टेप है उससे आठ इंची का रख सकते हो। आठ इंची का रखने से ये फायदा होगा कि आपको दो इंची तो चला जाएगा घर का जो टाइल्स मार्बल या फिर ग्रेनाइट लगा होगा उसमें चला जाएगा, तो फिर आपको छः इंची यहाँ पे बच जाएगा। तो इसलिए पहला स्टेप या, या तो दो इंची का बनाया जाता है या फिर आठ इंची का बनाया जाता है कि काम करने के बाद भी आपको छः इंची का जो हाइट है वो मिल सके। उसके साथ साथ जो लास्ट वाला स्टेप रहता है जहाँ से हम लोग छत पे जाने के लिए लास्ट जो सीढ़ी रहता है उसका प्रयोग करते हैं। कुछ यहाँ पे आपका आएगा लास्ट स्टेप जो रहेगा तो उसको इसलिए चार इंची के आसपास में रखते हैं ताकि ऊपर वाला जो हमारा छत होगा उस पर भी तो हम लोग टाइल्स, मार्बल या फिर ग्रेनाइट लगाएँगे तो वहाँ पे एक से दो इंची उसका ऊंचाई है वो बढ़ने का संभावना रहता है। तो अगर आप चार इंची के आसपास रखते हो तो टाइल्स और मार्बल के बाद वो छः इंची हाइट वाला स्टेप हो जाता है। तो इसीलिए लास्ट में भी हम लोग जो उसका हाइट है वो कम कर देते हैं। मतलब नीचे में आप चाहो तो दो इंची या फिर आठ इंची के आसपास में रखना है और ऊपर वाला जो हमारा सीढ़ी रहेगा वो चार इंची के आसपास में आपको रखना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हो, छः छः इंची का पूरा स्टेप को ढाल देते हो तो फिर बाद में आपको जब उसमें टाइल्स और मार्बल लगाओगे तो लास्ट वाला सीढ़ी आपको आठ से साढ़े आठ इंची के आसपास में होगा, जहाँ चढ़ने में आपको दिक्कत होगा। और नीचे में भी अगर आप इस तरीके से काम कराते हो तो काफ़ी आपका जो सीढ़ी है वो अच्छा लगता है। और अगर पहला स्टेप आपका सीढ़ी का अच्छा नहीं रहा, आपको कंफर्टेबल महसूस नहीं हुआ, तो फिर जो भी आदमी आता है वो हमारा सीढ़ी में चढ़ने में कंफर्टेबल महसूस नहीं करता है। इसलिए जो पहला सीढ़ी है वो इस तरीके से आपको बनाना चाहिए। उसके साथ साथ आपको कोशिश करना चाहिए कि सीढ़ी का जो कास्टिंग है वो अच्छे तरीके से किया जाए। आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो सरफेस आपको प्राप्त हो रहा है सीढ़ी का, जो आपको सतह मिल रहा है, बिल्कुल भी आपको क्लियर यहाँ पे नहीं नजर आ रहा है। एयर रेनफोर्समेंट भी आप देख रहे हो कैसे ही आपको यहाँ पे दिख जा रहा है। तो इस तरीके से आपको सीढ़ी का जो कास्टिंग है उसे नहीं करना चाहिए, इसका ध्यान भी आपको देना चाहिए। कई लोग बार ऐसा भी देखा जाता है कि इसका जो बेस रहता है उसका भी लोग ख्याल नहीं रखते। कहीं पे चार इंची मिलता है, कहीं पे दो इंची के आसपास से मिलता है। देख सकते हो यहाँ पे लगभग दो इंची के आसपास मिल रहा है, उसमें भी कुछ इस तरीके से कास्टिंग है वो किया गया है, आप देख सकते हो। तो आपका पैसा लगता है, आपको इस सारी चीज़ का ध्यान जरूर रखना चाहिए ताकि जो आपका घर बने मजबूत, टिकाऊ, उसके साथ साथ सुंदर भी बने। दोस्तों मैं भी हमेशा कोशिश करता हूँ कि आप लोग को घर बनाने से संबंधित वीडियो की जानकारी इसी तरीके से देते रहूँ ताकि आप लोग को अपना घर बनाने में किसी तरह का दिक्कत का सामना नहीं करना पड़े। इस वीडियो से आप यही सीखिए कि पहला स्टेप या तो दो इंची का रखना है या फिर आठ इंची के आसपास में रखना है। आपको इस चीज़ का डिसाइड भी कर लेना चाहिए कि आपका जो फर्श होगा घर का वो बनने के बाद में कितना ऊंचा तक आएगा, उसी के बाद आप इसका डिसाइड कीजिए कि कितना आपको हाइट पहला स्टेप लेना चाहिए और लास्ट स्टेप तो आपको चार इंची से ज़्यादा नहीं रखना है। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में।